Hello everyone, myself doctor Sanskriti physiotherapist. तो आज हम अपनी वीडियो में जानेंगे regarding pain of the paralysis patients. कितनी बार ऐसा होता है, बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनको pain फील होता है, सेंसेशंस फील होती हैं, लेकिन नंबर ऑफ पेशेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनको ना तो कोई सेंसेशन फील होती है ना फिर कोई pain फील होता है और उनकी रेंज भी बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड होती है और जब भी वो कोई रेंज फॉलो करता है तो उन्हें बहुत ज़्यादा pain भी होता है। Paralysis is ideally categorised into two parts. होता है क्या है, किसी की रिकवरी बहुत फास्ट होती है लेकिन किसी की रिकवरी बहुत ग्रेजुअली होती है। तो ग्रेजुअली होने का रीज़न भी पेशेंट्स खुद होता है क्योंकि उनकी एक्सरसाइजेज ढंग से नहीं हो रही होती है, वो प्रॉपर ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल फॉलो नहीं कर रहे होते हैं। और जो पेशेंट्स जिनकी रिकवरी बहुत जल्दी हो रही होती है उनका रीज़न यही है कि वो मेडिकेशंस, डाइट और एक्सरसाइजेज अपने टाइम से ले रहे होते हैं। अब हम बात करते हैं क्या एक्चुअली में पैरालिसिस में पेशेंट्स को pain फील होता है या नहीं होता। मतलब आइडियली pain फील होना चाहिए या pain, जिसको pain फील हो रहा है ये अच्छी बात है या फिर ये बुरी बात है। अब हम बात करेंगे जैसे पेशेंट्स, कुछ कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो एक्सरसाइजेस परफॉर्म कर रहे हैं, उनको pain हो रहा है जिसकी वजह से वो एक्सरसाइजेस परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, कोई भी रेंज ऑफ मोशन या एक्सेसिव मूवमेंट्स परफॉर्म नहीं हो पा रही। लेकिन कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो pain को टॉलरेट करके भी एक्सरसाइजेस करते हैं क्योंकि ऑलरेडी होता क्या है पैरालिसिस में मसल वीक होती है, तो मसल पैरालिसिस में है जिसकी वजह से अगर आप कोई लाइक सपोज आपको पता है कि मेरा हैंड बहुत ज़्यादा वीक है लेकिन फिर भी मैं एक्सरसाइजेस कर रहा हूँ तो pain तो होना ऑब्वियस है। लेकिन कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो उन एक्सरसाइजेस को वहीं रोक देते हैं, लेकिन जिनको जो थोड़े बहुत डेडिकेटेड होते हैं, जिनको अपनी रिकवरी जल्दी चाहिए होती है, वो फिर भी एक्सरसाइजेस कंटिन्यू करते हैं। तो आज हम यही जानेंगे कि कौन-कौन से टाइप के पेन्स होते हैं जो पैरालिसिस के पेशेंट्स जनरली फेस करते हैं अपनी लाइफ में during the whole recovery process में या रिहेबिलिटेशन प्रोसेस में या ड्यूरिंग एक्सरसाइजेस। तो कौन-कौन से ऐसे pain होते हैं। Now talking about neuropathic और न्यूरोजेनिक pain, ये नर्व्स का pain होता है। बेसिकली जब भी हमारी कोई स्पाइनल कॉर्ड इंजरी होती है, ज़रूरी नहीं है पैरालिसिस हमेशा स्ट्रोक की वजह से ही रिजल्ट करे या फिर आपको कोई क्लॉटिंग हुई है या फिर हैमरेज हुआ है, ज़रूरी नहीं है हर बार पैरालिसिस हैमरेज और क्लॉटिंग की वजह से ही हो। आपको कोई डायरेक्ट हिट हो रहा है स्पाइनल कॉर्ड इंजरी में या फिर रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है जिसकी वजह से सिर्फ और सिर्फ आपके बैक पे ही पुश आया है, तो उसकी वजह से भी पैरालिसिस होने के चांसेस होते हैं क्योंकि हमारी नर्व्स कंप्रेस हो चुकी होती है। नर्व्स कंप्रेस हैं जिसकी वजह से हमारे मसल्स को एक्शन नहीं मिल रहा और एक्शन ना मिलने की वजह से मसल्स अपना एक्शन परफॉर्म नहीं कर पा रही है क्योंकि उन्हें रिफ्लेक्सेस नहीं है। अगर ब्रेन रिफ्लेक्सेस ही नहीं भेज पा रहा है, हमारी नर्व्स आगे कैरी फॉरवर्ड ही नहीं हो पा रही है, तो जिसकी वजह से हमारी मसल मस्कुलर मूवमेंट बिल्कुल निल हो जाती है, जिसकी वजह से पैरालिसिस पेशेंट्स में पैरालिसिस बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। अब ये तो बात की हमने neurogenic pain, that is neuropathic pain जो नर्व्स की वजह से होता है। अब हम बात करते हैं मस्कुलोस्केलेटल pain के बारे में। मस्कुलोस्केलेटल pain वो pain होता है जो आपकी मसल्स में होता है।
इससे नर्व्स का कोई लेना देना नहीं है, ये आपकी मसल में pain होता है, आपके जॉइंट्स में pain होता है। कितनी बार ऐसा होता है हमारी पैरालिसिस के पेशेंट्स में मसल वीकनेस की वजह से हमारे जॉइंट्स रिस्ट्रिक्टेड हो जाते हैं। जॉइंट्स रिस्ट्रिक्टेड है जिसका मतलब है आप पूरा रेंज ऑफ मोशन नहीं दे पा रहे हो। लाइक सपोज अगर मैं आपको, आपका शोल्डर जॉइंट रिस्ट्रिक्टेड है, अगर मैं आपको कोई भी मूवमेंट करने को बोलूँगी तो it is next to impossible कि आप कोई मूवमेंट कर पाओ, क्योंकि आपकी रेंज रिस्ट्रिक्टेड है। That all comes under musculoskeletal pain. तो musculoskeletal pain is all about आपके मसल्स का pain है, जो भी आपका जॉइंट pain हो रहा है, इन सबको अगर हम एक साथ रिलेट करें तो that is musculoskeletal pain. Now talking about visceral pain. अब विसरल pain से आप समझ रहे होगे ये कैसा pain है, तो visceral pain is all about जो आपके विसराज में होता है। अब विसराज क्या होता है? विसराज आपके ऑर्गन्स होते हैं, जैसे लीवर हो गया, किडनी हो गया, that all comes under visceral organs. तो इसमें होता क्या है, अब ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ पैरालिसिस है तो आपकी रेंज रिस्ट्रिक्टेड है, आपकी मसल वीक है, आपकी नर्व्स एक्शन नहीं परफॉर्म कर पा रही, या फिर आप कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर पा रहे। इसके साथ साथ आपकी बॉल मूवमेंट, जितना भी आप कॉन्स्टिपेशन या फिर लूज मोशन, ये सारे इश्यूज भी होने जायज़ हैं। तो सिर्फ अगर पैरालिसिस को अगर हम देखते हैं आइडियली, तो उसका मतलब सिर्फ यही नहीं है कि आपकी मसल वीक हो गई है या फिर आपकी बॉडी पैरालाइज्ड हो गई है। बॉडी पैरालिसिस में जाने के अलावा भी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम, आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़, आपकी इम्यूनिटी, सब कुछ कहीं ना कहीं हैम्पर हो जाती है अप टू एन एक्सटेंट। तो जो हमारा विसरल pain है दैट इज़ ऑल अबाउट हमारे ऑर्गन्स का pain. आप एट टाइम्स आपको कहीं भी बॉडी में pain फील होना स्टार्ट हो जाता है, आपको पता ही नहीं चलता कि वो स्टमक में हो रहा है या फिर हमारे ग्लैंड्स में हो रहा है, गॉल ब्लैडर में हो रहा है, लीवर में हो रहा है, किडनी में हो रहा है, आपको नहीं पता चलेगा। क्योंकि आप अगर आपको पूरे स्टमक में pain होता है तो आप नहीं जान सकते हो कि वो किडनी की वजह से हो रहा है, वो लीवर की वजह से हो रहा है, या फिर आपको प्रॉब्लम एक्चुअली में है क्या। यही है वो एक्चुअली में पेन्स जो, अ, पैरालिसिस के पेशेंट्स जनरली अपनी रिकवरी के दौरान फील करते हैं। अब हम बात करते हैं क्या ये pain सबको ही होते हैं? ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये pain सब एक्सपीरियंस करें अपनी लाइफ में, क्योंकि जिनकी मसल्स बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी होती है उन्हें कोई सेंसेशंस, कोई pain फील नहीं होता, क्योंकि मसल वीकनेस में है। अगर आप उनको पिंच करोगे या फिर हॉट कोल्ड सेंसेशंस उन्हें होंगी, जैसे आपने आइस दे दिया हाथ में या फिर, अ, हॉट कप ऑफ टी दे दिया, तो उन्हें कोई सेंसेशंस फील ही नहीं होंगी। अगर उनकी बॉडी में सेंसेशंस ही नहीं है तो pain होने का सवाल ही नहीं उठता। तो ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो बहुत अच्छे से बोलते हैं कि हमें pain नहीं हो रहा, लेकिन एक्चुअली में pain हो रहा होता है, लेकिन उन्हें फील नहीं हो रहा होता। लेकिन दूसरे टर्म पे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिन्हें कोई भी अगर आप एक्सरसाइज प्रोटोकॉल रिहैब करवा रहे हो तो उन्हें बहुत ज़्यादा pain फील होता है। तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है कि इसको तो pain नहीं हो रहा, मुझे pain क्यों हो रहा है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बॉडी टू बॉडी डिपेंड करता है कि आपका पैरालिसिस कौन सी कंडीशन में है, या आपने कितना रिकवर कर लिया है, अपनी कंडीशन को कितना रिकवर कर चुके हो, या फिर आपका ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल क्या फॉलो हो रहा है। ज़रूरी नहीं है सारे एक्सरसाइजेस हर इंडिविजुअल की एक चल रही हो, हर एक पेशेंट सेम एक्सरसाइजेस कर रहे हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है।
I hope video में मैंने जो भी बताया रिगार्डिंग pain या फिर पैरालिसिस पेशेंट्स कौन से टाइप का pain एक्सपीरियंस करते हैं, आप सभी को समझ आया हो। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, तो you can just directly call us on the number given below, या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी अपनी क्वेरी मेंशन कर सकते हैं। Thank you so much.